एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
देखिए, पैंसठ दिन से चल रहा किसान आंदोलन अब अचानक सियासी रंग पकड़ने लगा है। आज Singhu Border पर एक तरफ किसानों और स्थानीय लोगों के बीच हिंसक झड़प हो गई। दोनों तरफ से बाकायदा पथराव हुआ, तलवारें तक खिंच गई, आंसू गैस के गोले दागने पड़े पुलिस को, लाठीचार्ज करना पड़ा पुलिस को कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए। दरअसल स्थानीय लोग बॉर्डर खाली करो के नारे लगा रहे थे। अच्छा, दूसरी तरफ Ghazipur Border पर सियासी हलचल दिखाई दी आज। अब तक इस आंदोलन से राजनेताओं को दूर रखने के दावे खुद किसान नेताओं की तरफ से किए जा रहे थे, लेकिन छब्बीस जनवरी किसानों का ट्रैक्टर मार्च जो हुड़दंग मार्च बनता हुआ ज्यादा नजर आया, इसके बाद से अब तस्वीर बदल रही है किसान आंदोलन की। Ghazipur Border पर भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता हैं Rakesh Tikait, जो धरने पर बैठे हुए हैं, उनसे मिलने के लिए एक तो आर एल डी के नेता हैं जयंत चौधरी, वो पहुंच गए। अच्छा, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया वो भी पहुंचे, उन्होंने भी जाकर Rakesh Tikait से मुलाकात की। बॉर्डर पर सत्येंद्र जैन भी नजर आए, दिल्ली सरकार के मंत्री। तो सवाल यह है कि आंदोलन के अंगने में नेताजी का क्या काम? दो महीने बाद नेताओं की एंट्री क्यों हो रही है? कौन करा रहा है? आंदोलन की जमीन पर क्या वोट की खेती का काम शुरू हो गया है? ये वो तमाम सवाल जिस पर चर्चा करेंगे। आपका परिचय कराते हैं आज की इस चर्चा में खास मेहमान जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप देख सकते हैं बी जे पी के प्रवक्ता इकबाल सिंह लालपुरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सवित मलिक जी हैं अध्यक्ष किसान यूनियन के, वो इस चर्चा में शामिल हो रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नरेश सिरोही जी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बी जे पी किसान मोर्चा के, और मेरे दो सहयोगी इस वक्त ग्राउंड से हमारे साथ मौजूद हैं। Singhu Border के एक छोर पर वरुण जैन, दूसरे छोर पर जैनेन्द्र मौजूद हैं। सबसे पहले आपको जैनेन्द्र के पास लेकर चलते हैं और जानते हैं जैनेन्द्र से जिस तरीके का टकराव देखने के लिए मिला Singhu Border पर, स्थानीयों के बीच में, किसानों के बीच में जो प्रदर्शन कर रहे हैं, अब कैसी तस्वीर है जैनेन्द्र?
रोमाना, स्थिति फिलहाल जो है वो नियंत्रण में जरूर है, लेकिन अभी भी तनाव बरकरार है। तकरीबन दो बजे के आसपास Singhu Border जो है, जहां पर कि किसानों के टेंट जहां से शुरू होते हैं गुरु तेग बहादुर मेमोरियल, वहां पर युद्ध का मैदान बन गया था। स्थानीय लोग जो प्रदर्शन करने पहुंचे थे वो नारेबाजी करते करते टेंट तक पहुंच गए और टेंट को उखाड़ने की कोशिश की और फिर पत्थरबाजी शुरू हो गई और तलवारें खिंच गई, घायल हुए, पुलिस वाले भी घायल हुए, पुलिस ने आंसू गैस के गोले चलाए और उसके बाद स्थिति को काबू में किया। लेकिन दो बातें रोमाना खत्म करने से पहले मैं बता दूं कि पुलिस ने मौके से तो स्थानीय लोगों को खदेड़ दिया, लेकिन अभी भी हम देख सक दिखा देख, देख, देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में स्थानीय लोग जो है वो लाठी डंडों से लैस होकर के बेलाग लपेट घूम रहे हैं और प्रशासन उनको हटने के लिए कोई मशक्कत नहीं कर रहा है।
जी
इसके अलावा आपसे थोड़ी देर पहले रोमाना, गुरु तेग बहादुर मेमोरियल जो है उसके शिखर पर किसान संगठनों का जो झंडा था उसको हटा करके स्थानीय लोगों ने तिरंगा झंडा लहरा दिया है, सब कुछ प्रशासन के सामने। और सुबह से जो यहाँ तस्वीर थी, स्थानीय लोग लाठी डंडों के साथ पहुंच रहे थे, लेकिन प्रशासन उनका I card check नहीं कर रहा था। मीडिया वालों का I card check किया जाता है, मीडिया की गाड़ियों को दो किलोमीटर पहले रोक दिया जाता है, लेकिन दो सौ से तीन सौ स्थानीय लोग प्रदर्शन के नाम पर लाठी डंडों के साथ किसानों के कैंप तक पहुंच जाते हैं और उन्हें नहीं रोका जाता है। उन्हें रोका जाता है तब जब दोनों पक्ष भिड़ जाते हैं। बड़े सवाल खड़े होते हैं रोमाना, राजनीतिक दलों की राजनीति तो अपनी जगह है ही, लेकिन पुलिस पर बड़े सवाल खड़े होते हैं जो मैंने अपनी आंखों से देखा है।
आप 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 जो सवाल खड़े कर रहे हैं, आप जो सवाल, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए राजनीति अपनी जगह है, हमें राजनीति में नहीं पड़ना है, लेकिन आप क्योंकि ग्राउंड पर मौजूद हैं, आप ग्राउंड जीरो से एक तस्वीर जो आप देख रहे हैं वो दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं। इस पर मुझे लगता है लालपुरा साहब को जवाब जरूर देना चाहिए। लालपुरा साहब, ये बड़े प्रश्न हैं जो इस वक्त जैनेन्द्र उठा रहे हैं कि वहां पर पुलिस प्रशासन मौजूद है, उसकी आंखों के सामने जो खुद को स्थानीय बता रहे हैं उनके हाथों में लाठी डंडे हैं, वो वहां बेधड़क घूम रहे हैं, पुलिस प्रशासन किसी की चेकिंग नहीं कर रहा, मीडिया की जरूर चेकिंग कर रहा है, लेकिन इन लोगों की ना चेकिंग हो रही है ना इन्हें रोका जा रहा है। सर, ये तो सुरक्षा में बड़ी चूक का मामला है।
रोमाना जी, मैं सबसे पहले सभी लोगों को अमन और शांति बनाए रखने की अपील करता हूं और पुलिस ने दिल्ली में अपनी जान पे खेल के भी अमन कानून बनाई रखा। तीन सौ चौरानवे लोग जख्मी हुए और उन्होंने अपने आप को अनुशासन में रखा।
जी बिल्कुल।
वहां बहुत बड़ी वारदात हो सकती थी।
जी।
मैं पुलिस को यहाँ भी अपील करता हूं तो आप भी, क्योंकि मैं पुलिस का प्रवक्ता तो नहीं हूं, राष्ट्रीय भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता हूं, तो पुलिस को भी अपील है कि वो अमन कानून बनाई रखे, जाब्ता बनाई रखे, लोगों की जान माल की राखी।
नहीं बिल्कुल, मैंने आपसे सवाल इस हैसियत में पूछा सर क्योंकि आप ही की पार्टी की सरकारें हैं और कानून व्यवस्था बनाए रखना जो है वो सरकारों की जिम्मेदारी है, तो इसीलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा और ये ग्राउंड पर जो हो रहा है उसी के बारे में आपके सामने जानकारी हमारे रिपोर्टर ने दी। रही बात दिल्ली, वहां पर किस तरीके की बहादुरी संयम बरतकर पुलिस वालों ने दिखाई, तो दिल्ली के रक्षक हम लगातार एबीपी न्यूज पर दिखा रहे हैं, लेकिन फिलहाल इस वक्त जो चर्चा हो रही है वो Singhu Border पर जो तनाव बढ़ रहा है, मुझे लगता है वरुण जैन के पास जरा दर्शकों को लेकर चलते हैं। वरुण, आप जहां पर मौजूद हैं Singhu Border के जिस हिस्से में, वहां कैसी तस्वीर है, जरा वहां का हाल भी बताइए।
देखिए रुमाना, मैं ठीक उसी जगह पर मौजूद हूं जहां पर ये जो स्थानीय ग्रामीण निवासी है और जो प्रदर्शनकारी है उनके बीच में झड़प हुई थी। आप देखिए यहाँ पे बड़ी संख्या में, पहले तो मैं दिखा दूं, R A F rapid action force की टीम को तैनात कर दिया गया है, लेकिन सबसे जरूरी है एहतियातन पुलिस अब यहाँ पर बड़े बड़े कंक्रीट के ब्लॉक लगा रही है। आप देखिए जो पीछे जो जो प्रदर्शनकारी किसान है वो बैठे हैं। पहले ये रास्ता खुला हुआ था, यहाँ पे सिर्फ बैरिकेड लगे थे, लेकिन जिस तरीके से आज पत्थरबाजी और पुलिस को आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े स्थिति को संभालने के लिए, तो यहाँ पर अब जो कंक्रीट के बड़े बड़े जो ब्लॉक्स हैं वो प्रशासन की तरफ से लगाए जा रहे हैं। यानी कि कहीं ना कहीं जो प्रदर्शनकारी थे अब उनको एक जगह पर बिल्कुल समेटा जा रहा है, उनको रोका जा रहा है जिससे कि वो बाहर ना निकल पाए और इस तरह की कोई स्थिति ना बने। रोमाना, एक बात और मैं बता दूं, जैसा कि मेरे एक सहयोगी का कहना था कि जो स्थानीय ग्रामीण थे वो यहां तक पहुंचने में कामयाब हुए, तो पुलिस के कुछ अधिकारियों का कहना है कि कुछ संख्या में जो ग्रामीण थे उनको यहाँ पर भेजा गया, इसलिए भी भेजा गया था क्योंकि वो इन प्रदर्शनकारी किसानों से बातचीत करना चाहते थे, क्योंकि वो पिछले दो महीने से थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, उनके काम धंधे पूरी तरीके से चौपट हो चुके हैं। तो इसलिए वो यहाँ पर आगे आए थे बात करने के लिए कि उनको समझा सके, उनको मना सके कि अब वो फिलहाल यहाँ से जो रास्ता है खाली कर दे। लेकिन जो ग्रामीण है उनका आरोप है कि बात तो उन्होंने करी नहीं, लेकिन प्रदर्शनकारियों की तरफ से अचानक से हमला हो गया और अब आगे कुछ इस तरह की घटना ना घटे। तो आप देख सकते हैं इलाके में इधर आसपास रैपिड एक्शन फोर्स पुलिस की कई कंपनी तो तैनात है ही, साथ ही जैसा कि अभी हमने अपने दृश्यों में दिखाया कि पूरी तरीके से जो अब है यहाँ पे ब्लॉकिंग की जा रही है कि जिससे इन कंक्रीट के ब्लॉक्स में से कोई बाहर ना निकल पाए और इस तरह की जो घटना जो आज हुई है वो दोबारा ना हो। जी रोमाना।
बिल्कुल, तो ये Singhu Border का वो इलाका जहां पर टकराव हुआ था, उस जगह से वरुण जैन हमें रिपोर्ट दिखा रहे थे और वरुण बता रहे हैं वहां पर किस तरीके की मुस्तैदी बढ़ती जा रही है। आपने खुद तस्वीरों में देखा वो बड़े बड़े सीमेंट के ब्लॉक्स, अब उनसे बैरिकेडिंग की जा रही है ताकि एहतियात बढ़ती जा सके। सीधे आपको देख सकते हैं आप, रक्षित सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं मुजफ्फरनगर से, जहां टिकैत के समर्थन में एक महापंचायत का आयोजन किसानों की तरफ से किया गया था, उसका अपडेट लेते हैं। रक्षित, बताइए महापंचायत में क्या तय हुआ है?
देखिए, महापंचायत में अभी कोई निर्णय नहीं हुआ है क्योंकि नरेश टिकैत जो कि भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका अभी तक भाषण नहीं हुआ है। तमाम जो अन्य नेता हैं, स्थानीय नेता हैं, उन सब की भाषणबाजी चल रही है। लेकिन आपको सीधी तस्वीरें दिखाते हैं। भीड़ देखिए कितनी ज़बरदस्त है। बहुत बड़ी संख्या में अल सुबह से ही किसान यहाँ पर आकर डट चुके हैं, महापंचायत में भाग ले रहे हैं। और संख्या देखिए कितनी बड़ी संख्या में ये जी आई सी का ग्राउंड है, काफ़ी बड़ा ग्राउंड है और यहाँ पर अधिकतर जो पॉलिटिकल रैलीज हैं वो होती हैं, लेकिन शायद ही इतनी भीड़ आमतौर पर यहाँ पर देखने को मिलती हो। बहुत बड़ी संख्या में ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ लेकर किसान यहाँ पर पहुँचे हैं। इसके अलावा बाहर की जो सड़कें हैं वो आपको पूरे तरीके से जाम नज़र आएंगी क्योंकि किसान जो हैं वो ट्रैक्टर लेकर अंदर दाखिल नहीं हो पाए, भीड़ इतनी ज़्यादा हो गई, तो इसीलिए बाहर तक लगभग यहाँ से महावीर चौक जो है तीन सौ से चार सौ मीटर की दूरी पर होगा। महावीर चौक पूरा पैक है। उसके अलावा मुजफ्फरनगर के शहर के अंदर भी ट्रैक्टर ट्रॉलियां हैं बड़ी संख्या में। तो कुल मिलाकर किसानों का बड़ा जमावड़ा जो है वो आज मुजफ्फरनगर में Rakesh Tikait के कल भावुक होने के बाद में भावुकता वाली जो अपील हुई थी उसके चलते ये इतनी बड़ी संख्या में किसान जो हैं आज मुजफ्फरनगर में जुटे हैं।
मैं मैं दरअसल यही जानना चाह रही थी आपसे रक्षित, मुझे लगता है ये लगातार जरा तस्वीरें दिखाते रहिए और ये भी बता दीजिए कि ये Rakesh Tikait के आंसुओं का जो सैलाब है उसी में बहता हुआ ये जन सैलाब आया है कि अभी तक इस मंच से जिस तरीके के भाषण हुए हैं नेताओं के, और क्या उनमें कुछ राजनेता भी मौजूद हैं, उससे क्या यही समझ बन रही है?
लेकिन आखिरकार यहाँ पे क्या कुछ तय होता है महापंचायत में आगे?
बिल्कुल, देखिए यहाँ पर सबसे पहले तस्वीरें देखते रहिए और तस्वीरों के जरिए मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर कांग्रेस के जो पूर्व विधायक हैं पंकज मलिक, वो मौजूद हैं। इसके अलावा कांग्रेस के जो पूर्व सांसद हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। राष्ट्रीय लोकदल की तरफ से जयंत चौधरी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। तो सभी ने जिस तरीके से समर्थन Rakesh Tikait को कल भावनात्मक जो उनके आंसू बहे थे उसके बाद में जिस तरीके से अपील की थी, उनको समर्थन दिया था। सबसे पहले चौधरी अजीत सिंह ने फ़ोन किया था Rakesh Tikait को और अब जयंत चौधरी जो है वो खुद यहाँ पर पहुँचे हैं।
हम्म
सुबह में जो Ghazipur Border है वहाँ पर भी पहुँचे थे और उसी का असर है कि इतनी बड़ी संख्या में यहाँ पर किसान इकट्ठा हुए हैं। अब आगे की क्या कुछ रणनीति बनती है, यहाँ से मंच से क्या ऐलान होता है, इसी पर अब सबकी निगाहें नजरें टिकी हुई हैं।
आप आप रहिए मेरे साथ, आप रहिए मेरे साथ जी, बिल्कुल आप रहिए मेरे साथ। मुझे लगता है जल्दी से एक रिएक्शन हम सबत मलिक जी से लेंगे। सबत मलिक जी, ये जिस तरीके से किसान आंदोलन, जिससे पहले कहा जा रहा था कि इसमें नेताओं का साथ हमें नहीं चाहिए, किसान अपने दम पर ही आंदोलन करेंगे, क्या रणनीति बदल रही है सर? क्योंकि अब तो नेता यहाँ पर नजर आ रहे हैं आप लोगों के मंच पर।
जो हमारे साथ हो रहा है सब हुआ है हमारे साथ।
हमारे साथ दुश्मनों जैसा व्यवहार किया जा रहा है, दमनकारी नीति अपनाई जा रही है। हमारे खुद के संगठन का बड़ौत में धरना चल रहा था, वहां पर ग्यारह तारीख ग्यारह बजे रात को पुलिस पहुंचती है, हमारी बत्ती काट देती है और जानवरों की तरह लाठी मारी जाती है। उसमें यह नहीं देखा जाता कि किस उम्र का आदमी है, कहाँ लग रही है, किसी की आंख में चोट है, किसी के शरीर में चोट है। ये कल के रात की मैं घटना बता रहा हूँ, आपके टीवी स्क्रीन पर भी विजुअल चल रहा था। तो जो हुड़दंगकारी थे, जिन्होंने गलत काम किया है, जिसने देश को शर्मनाक किया है, उनसे कोई मतलब नहीं सरकार को, उनको पकड़ नहीं पा रही, उनको ढूंढ नहीं पा रही। लेकिन जो निर्दोष किसान है उनके ऊपर लाठियां मारी जा रही है। ये उसी का नतीजा है जो आज ये महापंचायत हो रही है। यही काम कल Ghazipur Border पर करने का प्रयास किया गया, यही काम आज Singhu Border पर करने का प्रयास किया गया।
नहीं नहीं सबत मलिक जी, ठीक है, आप आप लोग जो प्रयास कर रहे हैं उसके बारे में आप बता भी रहे हैं लगातार देश को।
इसमें
मैं बस ये जानना चाह रही थी कि क्या आप लोगों ने अब अपनी रणनीति बदल ली है? अब आपको नेताओं का साथ चाहिए? खुले तौर पर आप लोग ये कह रहे हैं विपक्ष के नेताओं से जो समर्थन आप लोगों को दे रहे थे, लेकिन आप ही लोगों ने दूरी बनाई हुई थी, अब आप लोगों को चाहिए उनका समर्थन?
देखो, मरता क्या नहीं करता। जब हमारे साथ में ऐसी हिंसाएं हो रही है, हमको मारा जा रहा है, कूटा जा रहा है, हम अपनी जान बचाने के लिए क्या करेंगे?
ठीक है
हमको जो भी अब समर्थन देगा हम सबका समर्थन लेंगे।
ठीक है सर, ठीक है। तो कुल मिलाकर किसानों की ये रणनीति यहां से बदलती हुई आप देख सकते हैं। अलका लांबा भी हमारे साथ जुड़ गई हैं, हमारे साथ बाकी सभी खास मेहमान बने हुए हैं, नरेश सिरोही जी, इकबाल सिंह लालपुरा साहब। अलका जी, क्या लग रहा है आपको, जिस मोड़ पर इस वक्त किसान आंदोलन है, क्या राजनीतिक नेतृत्व इस वक्त किसान आंदोलन की जरूरत बन गया है?
Ghazipur Border में खुद उपस्थित हूँ, आप समझ रही हैं। और मुझे कितने मीलों निहत्थी थी, कोई हथियार नहीं, समर्थन में आई थी, मीलों पैदल चलना पड़ा और पुलिस ने सारे रास्ते बंद किए। हम पूछना चाहते हैं, Singhu Border यहाँ शांति है, यहाँ कुछ नहीं है और लोग समर्थन देने मुजफ्फरनगर में जो पूरा पंचायत चल रही है और आसपास के लोग समर्थन में आ रहे हैं, लेकिन Singhu Border पर जो कुछ भी हो रहा है, पूछना चाहते हैं हथियारों से लैस गुंडों को क्यों दो तीन किलोमीटर पर रोककर ये जो हिंसा हो रही है उसे रोका जा सकता था? किसके इशारे पर दिल्ली पुलिस ने उन्हें वहां पर एंट्री दी और आज पूरी हिंसा के का रास्ता एक षड्यंत्र के तहत इस आंदोलन को बदनाम और कुचलने की कोशिशें लगातार नाकामयाब हो रही हैं।
हम्म
मैं अब भी कह रही हूँ रोमाना, इस गंभीरता को सत्ता सरकार समझे।
जी,
हम उस कानून को वापस लेने के लिए किसान आपको बोल रहा है जिस कानून में अठारह संशोधनों के बाद आप खुद कह रहे हैं हम डेढ़ साल की रोक लगा लेंगे।
हम्म
जब आप अठारह संशोधन पर रोक लगा रहे हैं तो ले लीजिए ना वापस, और इसी सत्र में दोबारा चर्चा करके सबकी सहमति से ले आइए वापस कानून को।
हम्म
कौन कहता है मत लाइए, लेकिन ये जिद और अहंकार छोड़ना पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है,
ये षड्यंत्रकारी नीति जो अपनाई जा रही है, जो बल का इस्तेमाल किया जा रहा है, वो उसे खत्म करना पड़ेगा। ये भाजपा के कार्यकर्ता हैं, अगर आप सोशल मीडिया पर जाएंगे तस्वीरें हो चुकी है सब, अमित शाह जी के साथ दीप सिद्धू की फोटो हैं और आज जो Singhu Border पे हिंसा कर रहे हैं उनकी भी अमित शाह जी के साथ तस्वीरें हैं, उसे नकार नहीं रहा कोई भी।
मैं जवाब लूंगी। ठीक है, आप आप जो आरोप लगा रही हैं मैं उस पर लालपुरा जी से जवाब लूं, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है Naresh Sirohi जी नरेश सिरोही जी से एक रिएक्शन हम यहां पर लेते हैं।
बिल्कुल, thank you Romana.
नरेश सिरोही जी, अभी तक किसान कह रहे थे कि हमें कोई पॉलिटिकल पार्टी का साथ नहीं चाहिए, नेता हमारे मंच से दूर रहें। हमने देखा था चढ़ूनी जी की अगर मुलाकात हो जाती है किसी पार्टी के नेता से तो फिर किसान संयुक्त मोर्चा जो है वो बाकायदा एक्सप्लेनेशन की बात करता है उनसे, लेकिन अब तस्वीर बदल गई है क्या सर? अब आंदोलन के अंगना में नेता, यही है आगे की तस्वीर?
है। पहले छब्बीस तारीख से पहले और छब्बीस तारीख के बाद समझ लो कि तस्वीर पूरी तरह से उलट चुकी है।
हाँ,
और जिस तरह से किसान आंदोलन में असामाजिक तत्वों ने घुस के लाल किले के ऊपर जो कृत्य किया है, पूरे देश ने उसकी निंदा की है और किसानों ने भी निंदा की है और इससे किसानों की छवि को बहुत नुकसान हुआ है। पूरे देश का किसान इससे आहत है। हम सबकी जिम्मेवारी है कि किसान की जो छवि बनाई जा रही है, कुछ कुछ असामाजिक तत्व हैं जो लाल किले पर चढ़ते हैं, तमाम देश का किसान कह रहा है कि वो आप उनको पकड़ के फांसी लगाइए, जो मर्जी आए करिए।
बिल्कुल
लेकिन रोमाना जी, अगर किसान की देश में छवि बिगड़ती है तो खाली यहां तक नहीं रुकती है।
जी, हम्म
किसान के बेटे पुलिस में है, अर्धसैनिक बलों में है, सेना में है, उन्हीं के उन्हीं उन्हीं तक ये फर्क पड़ने वाला है।
फौज में।
इसको दूरगामी आप दृष्टि से देखिए, ये जो हो रहा है देश में, और आप शहर और गांव के बीच में जो विषमता बनती जा रही है, उस शहर।
सर, आप बेहद महत्वपूर्ण बात कर रहे हैं। अपने संवाददाताओं का रुख करेंगे। वरुण जैन, रक्षित सिंह जो इस वक्त ग्राउंड से हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले आपको जल्दी से रक्षित के पास लेकर चलते हैं। महापंचायत हो रही है, वहां पर Rakesh Tikait के समर्थन में इंतजार किया जा रहा है उनके भाई नरेश टिकैत का, और माना जा रहा है रक्षित कि नरेश टिकैत जब आएंगे तो आगे किसानों के मन में क्या है उसी से साफ होगा।
देखिए, बिल्कुल जब नरेश टिकैत आएंगे तो जो पंचायत महापंचायत में जो फैसला लिया जाएगा उसके बारे में बताएंगे, लेकिन फिलहाल तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि बड़े संख्या में जो किसान हैं वो यहाँ पर इकट्ठा हैं, मंच से भाषण दिए जा रहे हैं और बहुत बड़ी तादाद में जो किसान हैं वो यहाँ पर आज महापंचायत में एकजुट हुए हैं, यहाँ पर आए हैं। और ये पूरा का पूरा वाक्य बदला है कल रात से, जब Rakesh Tikait का एक भावनात्मक अपील वाला वीडियो आता है और वीडियो इतनी तेजी के साथ वायरल होता है कि रात में ही सिसौली में भी एक बड़ी पंचायत होती है, वहां पर बड़ी संख्या में किसान जुटते हैं और उसके बाद में ऐलान होता है कि ग्यारह बजे जी आई सी ग्राउंड पहुंचे और जी आई सी ग्राउंड की ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ पूरे मुजफ्फरनगर शहर के अंदर ट्रैक्टर ट्रॉलियों का पूरा का पूरा रेला है, कई रोड जो हैं वो पूरी तरीके से जाम है। तो Rakesh Tikait की जो भावनात्मक अपील थी उसका असर हुआ है और वो असर इस भीड़ के रूप में दिख रहा है।
जी बिल्कुल।
न सिर्फ मुजफ्फरनगर बल्कि आसपास के तमाम जिलों से किसान यहाँ महापंचायत के लिए जुटे हैं।
आ, अच्छा, मैं आपको रोक रही हूँ।
रोमाना।
इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, कांग्रेस की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस, राहुल गांधी पहुंचे हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करने के लिए।
I prefer this laughter and all going on. It's nice.
इस विशेष पत्रकार वार्ता में आप सबका स्वागत है। माननीय राहुल गांधी जी एक अत्यंत गंभीर विषय को जिस प्रकार से सत्याग्रही किसानों के ऊपर षड्यंत्रकारी तरीके से हमला किया जा रहा है, उसको लेकर अपनी बात, देश की बात आपसे साझा करने के लिए आपके बीच उपस्थित हैं। मैं उन्हें अनुरोध करूंगा कि वो अपनी बात आपको कहेंगे।
Namaskar. Uh, namaskar. Good afternoon. Um, all of us are aware of what is going on with regards to the farmers' protest. And I just want to make a couple of things clear to the younger people, men and women of this country. It's important that you understand what these three laws are. So I'm going to repeat it. The first law destroys the mandi system, destroys the agricultural markets of this country. The second law allows unlimited storage of grain and other materials and will make it practically impossible for our farmers to negotiate their prices. And the third law basically says that if the farmers have a grievance, they cannot go to court. Now, it is very obvious why the farmers are agitated. Because the government is destroying the livelihoods of India's farmers. It is destroying the livelihoods of our labor, and it is going to give a middle, the middle class a shock in the coming times because the prices of food are going to skyrocket. Now, what is being done to the farmers is absolutely criminal. You're beating them, you're threatening them, you're bullying them, you're trying to discredit them. The government needs to talk to the farmers. It needs to give a solution to the farmers. And the only solution, as I have said again and again and again, is repealing these laws and putting the laws into the waste paper basket. The government must not think that the farmers are going to go home. They are not going to go home. And my concern is that this situation is going to spread. We do not need this situation to spread. We need a conversation with the farmers and we need a solution. So that is broadly what I wanted to say. Hindi में बता देता हूं और देश के युवाओं को मैं कहना चाहता हूं, ये जो तीन कानून हैं इनको समझने की जरूरत है। पहला कानून है जो हिंदुस्तान के मंडी सिस्टम को, एग्रीकल्चरल मार्केट्स को खत्म कर देगा, नष्ट कर देगा। दूसरा कानून है जिससे हिंदुस्तान के सबसे बड़े बिजनेसमैन, तीन चार पांच बिजनेसमैन, जितना भी अनाज स्टोर करना चाहते हैं, जितना भी अनाज होर्ड करना चाहते हैं, लाखों टन वो कर सकते हैं। अगर इनको ये इजाजत दी गई, किसान दाम निगोशिएट नहीं कर पाएगा। और तीसरा कानून, सबसे अजीब कानून, अपनी कठिनाई को कोर्ट नहीं ले जा सकता। ये तीन कानून के लिए किसान दिल्ली के बाहर खड़े हैं और सरकार इनसे बात करने के बजाय, सिचुएशन को रिजॉल्व करने के बजाय उनको धमका रही है, पीट रही है, एनआईआई एनआईए का प्रयोग कर रही है, उनको डिस्क्रेडिट करने की कोशिश कर रही है। सरकार को एकदम इन तीन कानूनों को वापस लेना चाहिए, रद्द करना चाहिए। और आज जो हो रहा है शंभू बॉर्डर पे, जो सरकार इन पे आक्रमण कर रही है, को मार रही है, ये बिल्कुल गलत है। अब आपके आपके सवाल।
Thank you sir. We'll now we'll start.
Can I have some water?
Yes sir. Uh, Siddharth, we'll begin with you.
आप मुझे एक बात बताइए, किसानों को, पचास किसानों को रेड फोर्ट के अंदर किसने जाने दिया और क्यों जाने दिया? क्या होम मिनिस्ट्री का काम नहीं है कि रेड फोर्ट पे इनको नहीं जाना चाहिए, अलाउ करना चाहिए? उसके लिए कौन जिम्मेदार है? सीधी सी बात है। उनको क्यों अंदर जाने दिया, किसने अंदर जाने दिया? होम मिनिस्टर से जाके पूछिए। और उसके पीछे क्या आइडिया था, किस प्रकार अलाउ किया गया, वो भी पूछ लीजिए।
Uh, Sanjeev.
See, the Prime Minister, as I said in a speech in Tamil, uh, in, in Kerala, this is the biggest transfer of wealth, the biggest transfer of wealth from the largest number of people to the smallest number of people. You have seen what has happened in COVID. During COVID, the poor have got poorer, and a handful of rich people, five, six rich people, have just got richer and richer and richer and richer. This anger that you're seeing in among the farmers, this is that anger that five people, seven people have everything, we have nothing. और जो हमारा था वो भी ले रहे हैं। तो प्रधानमंत्री क्या बोलेंगे? प्रधानमंत्री इन पांच लोगों के लिए काम करते हैं, उनके लिए नोटबंदी की, उनके लिए जी एस टी बनाई, उनके लिए किसानों से मतलब उनका भविष्य छीन रहे हैं, तो क्या बोलेंगे वो? कुछ बोलने को नहीं है। मगर उनको ये नहीं लगना चाहिए कि किसान पीछे हट जाएंगे। और मैं किसानों से कहना चाहता हूं, हम सब आपके साथ हैं, एक इंच पीछे मत हटिए, एक इंच पीछे मत हटिए, ये आपका भविष्य है, इसके लिए आप लड़िए।
तो किसानों के समर्थन में राहुल गांधी की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, सीधे सीधे राहुल गांधी सरकार से मांग कर रहे हैं कि तीनों कृषि कानून सरकार वापस ले, उन्हें रद्द करे, किसान पीछे नहीं हटेगा। किसान आंदोलन के अंगना में नेताजी, अब तो साफ हो गया है। कुछ ही देर पहले राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और जिस तरीके से कांग्रेस तेवर दिखा रही है, साफ कर रही है कि कांग्रेस किसान आंदोलन में किसानों के साथ है। मुझे लगता है लालपुरा जी को आना चाहिए, बी जे पी के प्रवक्ता हैं इकबाल सिंह लालपुरा साहब। ये तो ऐसा लग रहा है जैसे सरकार ने रास्ता बना कर दिया है विपक्ष को किसानों के मंच तक पहुंचने का।
रमाना जी, बात यह है कि राहुल गांधी जी पहले दिन से ही किसानों के आगे लगे हुए हैं।
हम्म
पंजाब में ट्रैक्टर पे सोफा लगा के ये और कैप्टन अमरिंदर सिंह किसानों को उकसा रहे थे। दूसरी बात, आज भी जब ये Singhu Border पे या दूसरी जगह बैठे हैं, पंजाब का कोई गांव नहीं है जहां कांग्रेस ने अपने वर्कर ना भेजे हो, या और बारी बारी आ रहे हैं, जा रहे हैं।
जी ठीक है।
दूसरी बात, तीसरी बात, राहुल गांधी जी के बारे में लोग अनेक बातें करते हैं। मैं मुझे लगता है जब वो बोलते हैं अपने आप को साबित कर देते हैं कि लोग ठीक ही कहते हैं।
नहीं, लेकिन सर मैं आपकी बात मैं आपकी बात से पूरी तरीके से सहमत होती जो आप कह रहे हैं कि साहब किसानों को उकसाने का काम कांग्रेस कर रही है।
श्री मेरी बात सुन लीजिए please, please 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 एक प्लीज लिसन टू मी, मुझे एक एक मिनट
भाई पंजाब के अंदर तो आपके साथी अकाली वो आपसे अलग हो गए सर, और सबत मलिक साहब जो है वो इस चर्चा में आना चाह रहे थे। इससे पहले मैं अलका लांबा के पास चलूं, सबत मलिक जी जल्दी से आइए, अपनी बात रखिए।
मेरी बात सुनिए please, let me finish my let let me
अच्छा अच्छा, समय समय देखिए मेरे पास समय कम है, समय मेरे पास कम है।
आप हमको मारो, कूटो, हमको गोली मारो, हमारा अधिकार छीन लो और कोई हमारे साथ खड़ा ना हो, कोई भी हमको रात में मारे, अंधेरे में पीटे, हमारे
जी जी
अरे भाई, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में पोटैटो और टोमेटो की बात, पोटैटो और अनियन की बात हो रही है, इनको बढ़ा तो दो एक्ट,
बिस्तर चोरी कर ले जाए, सब कुछ कर ले, कोई हमारे लिए ना बोले। नरेश सिरोही जी हमारे साथ हैं, आप इनसे पूछ लो। अगर आज भी केंद्र सरकार सिरोही जी से सलाह ले ले, उनको पता लग जाएगा पश्चिमी यूपी का किसान अब क्या करने वाला है।
इनको एक्ट तो बढ़ा दो, इनको रिलीफ राहुल जी को एक्ट तो पढ़ा दो,
आपकी सरकार सिरोही जी से पूछ लें, अब ये हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, इनसे सलाह ले लें और पता कर लें कि अब क्या होने वाला है।
राहुल जी को एक्ट तो पढ़ा लो। अरे राहुल जी को कहो कि वो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट पढ़ ले, वो पढ़ ले ए पी एम सी एक्ट, उसमें है क्या है?
आप निहत्थे किसानों को मार रहे हो और अपने गुंडे भेजकर, अपने विधायक भेजकर किसानों पर लाठीचार्ज करवा रहे हो।
बिना पढ़े बोलना ठीक नहीं होता, और इस लेवल पे
अभी Singhu Border पर, अभी सिंधु बॉर्डर पर
रोमाना
तो वैसे नहीं चाहिए।
आपने फौज के सामने अपने गुंडे भेजकर पिटवाए
रोमा
आप शाउट करने से सच्चे नहीं हो सकते, आप झूठ से चल रहे हो।
हैं। आप अपने आदमी भेज रहे हो, आप लाल किले पर अपने आदमी भेज रहे हो।
आप कांग्रेस कांग्रेस कांग्रेस,
अरे जिसको, जिस लाल किले को हमारे विदेशी फतेह नहीं कर
एक एक
आम आदमी
पाए, जिस
करके, एक एक करके,
पार्टी और अकाली
लाल किले का
आप
दल के वर्कर।
दरवाजा पागल हाथी नहीं तोड़ सकता, आपने वो गुंडों के लिए दरवाजे खोल दिए कि जाइए हमारे देश को गलत करिए।
लोगों की बात बिल्कुल समझ में नहीं आ रही है दर्शकों को। आराम से, आराम से। देखिए सवित जी, सवित जी, सवित जी, थोड़ी आवाज आवाज धीमी कीजिए सर, आवाज धीमी कीजिए। यहाँ लड़ने थोड़ी बैठे हैं, एक दूसरे से बात करने के लिए बैठे हुए हैं सर, लड़ने के लिए नहीं बैठे हुए हैं।
हमारे दिल में टीस है रोमाना जी, हम हम मार खा रहे हैं, हम पर लाठी पड़ रही है।
मैं चर्चा कर मैं मैं समझ रही हूँ सर, मैं आपकी भावनाओं का सम्मान करती हूँ, लेकिन फिर भी आराम से अपनी बात रखिए सर, आराम से प्लीज।
रोमाना रोमाना जी
मैं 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 एक एक करके आप सबके पास आ रही हूँ, मैं एक एक करके आप सबके पास आ रही हूँ। मैं जरा सा अलका जी के पास अब चलती हूँ।
Romana ji, thank you thank you.
अलका जी, मैं आपसे लेकिन ये बात जानना चाह रही थी कि राहुल गांधी ने जो कहा कि देश को ये तीन कानून क्या है जानना चाहिए, पहला उन्होंने बताया कि भाई मंडियां खत्म हो जाएंगी, वो गिना रहे हैं जमाखोरी को बढ़ावा मिलेगा, वो गिना रहे हैं कोर्ट नहीं जा सकते किसान, तो ये तीनों पॉइंट्स तो वो जो प्रस्ताव पहले ही सरकार की तरफ से दिया गया था उसमें एड्रेस कर दिए गए थे।
हाँ,
क्या राहुल गांधी ने वो प्रस्ताव पढ़ा नहीं?
नहीं नहीं, मैं फिर कह रही हूँ, ग्यारह बैठकें सरकार की फेल हुई है किसानों के साथ, राहुल गांधी जी की मीटिंग नहीं थी जो फेल हुई, पहली बात। दूसरी बात, जब मीटिंग में कमियां पूछी गई तो किसानों ने अट्ठारह कमियां बताई और अट्ठारह की अठारह कमियों को सरकार ने माना और कहा संशोधन करने को तैयार है। और उसके बाद कोर्ट ने रोक लगाई तो ये भी कहने लगे डेढ़ साल के लिए हम भी रोक लगा लेंगे।
जी।
जिस कानून को आप भी रोकने को अब तैयार है तो वापस ही पूरी तरह से ले लीजिए ना। और पंजाब के ये भाजपा के नेता को आपने अच्छा बताया, किसान को हम गुमराह कर रहे हैं।
हम्म
आपकी पंजाब में चार दल हैं, कांग्रेस है, भाजपा है, अकाली है, आम आदमी पार्टी है। तीन दल इस कानून और किसानों के साथ जो है खड़े इन किसानों के कानूनों के खिलाफ। इनके हरियाणा के सहयोगियों ने छोड़ा, पंजाब के सहयोगियों ने छोड़ा, इनके राजस्थान के सहयोगियों ने छोड़ दिया।
हम्म हम्म
अपनी नाकामियों का ठीकरा किसानों के सर पर और कांग्रेस के सर पर ना फोड़े।
हम्म
मैं दोबारा दोहरा रही हूँ, जवान और किसान को भिड़वा कर षड्यंत्र कर कर इस आग से कुछ हासिल नहीं होगा।
ठीक है, ठीक है। देखिए नरेश सिरोही, वो तो बीजेपी किसान मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है ना, उनकी तरफ से भी कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि साहब जिस तरीके का रवैया रहा उसने इस पूरे किसान आंदोलन को पलट कर रख दिया, तो ऐसे में मंथन तो करना पड़ेगा ना, और मंथन करने के साथ साथ ये भी जिम्मेदारी क्या अब सरकार की नहीं है कि किस तरीके से हल निकले? मामला अब बहुत आगे बढ़ गया। नरेश सिरोही जी, मैं जानना चाहती हूं आपसे कि ये जो पूरी स्थिति है इस पर आप क्या कहेंगे? अभी हम सबित मलिक जी को सुन रहे थे, वो कह रहे थे साहब किसानों को मारेंगे पीटेंगे तो किसान तो साथ लेगा ना, जो भी उसके साथ आएगा। और वहीं दूसरी तरफ अभी हमने राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, वो उन मुद्दों पर बात कर रहे हैं जिसमें मंडी है, जिसमें कोर्ट नहीं जा सकते किसान, उन मुद्दों को वो उछाल रहे हैं जिन पर एक तरीके से सरकार की तरफ से रजामंदी बनाने की बात पहले ही कही जा चुकी है किसानों को। तो ये क्या हो रहा है?
के बीच और सरकार के बीच जो वार्ता चल रही थी और जिस उसमें हठधर्मिता थी वो टूटनी चाहिए थी। सरकार का प्रस्ताव जो था वो डेढ़ साल के लिए और किसानों के जो वास्तविक मुद्दे थे उस पर अपने को बात करके आगे बढ़ाना चाहिए था। चाहे वो किसानों की जो घाटे की खेती है उसको हम कैसे लाभकारी बनाएं, उसके लिए सकारात्मक सुझाव देने चाहिए थे।
जी जी
लेकिन मैं अंतिम में एक आपको अपील करना चाहता हूं कि जिस तरह से किसानों के बीच में असामाजिक तत्वों ने घुस के और पूरे किसान बिरादरी को बदनाम किया है, उसी तरह से शहरी जो क्षेत्र के लोग हैं उनको चाहिए कि उनके अंदर भी असामाजिक तत्व घुस के शहर और गांव के बीच की खाई को चौड़ा ना कर दे। ये सभी की जिम्मेवारी है।
बिल्कुल सर, ये बेहद पते की बात जो आप कर रहे हैं, जिम्मेदारी हर नागरिक की है। और इस वक्त बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। देखिए, हरियाणा सरकार की तरफ से तुरंत प्रभाव से अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, पानीपत, हिसार, जींद, रोहतक, भिवानी, चरखी दादरी, फतेहाबाद, रेवाड़ी, सिरसा, ये वो तमाम जिले जहां वॉइस कॉल को छोड़कर इंटरनेट सेवाओं को तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस शाम पांच बजे तक के लिए बंद कर दिया गया है। इंटरनेट सेवाएं हरियाणा में बंद कर दी गई हैं। किसी तरीके की अफवाहों पर ध्यान मत दीजिए, यही अपील करते हुए सबसे बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।